तो यार एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और न्यू gameplay video में, और आज हम एक बार फिर से खेलने जा रहे हैं GTA 5। तो गाइस पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि किंग काय हमें मारने वाला होता है, लेकिन उसी समय में वहाँ पे बाबर आके हमारी जान बचा लेता है। वो किंग काय को जान से ख़त्म कर देता है। और जब उसके बाद हम पूछते हैं कि आखिरकार बाबर ने ऐसा क्यों किया, उसने किंग काय को मारा क्योंकि आपको पता है कि बाबर माजिन बू गैंग का बंदा है, ठीक है।
What is wrong with you smoking in my house? You know, ever since that psychotic pal of yours turned up, you've turned into an even bigger asshole.
तो जब हम उससे पूछते हैं तो वो हमें बताता है क्योंकि माजिन बू ने उसके भाई और उसके फादर की जान ले ली थी।
Thank you. Your support in my difficult times means the world to me. I've supported you.
हाँ, उन दोनों को उसने जान से मार दिया, इसीलिए यहाँ पे उसने किंग काय को मारा अपना बदला लेने के लिए।
I left everything to come here with you, and still that crazy bastard turns up.
और उसके बाद जैसे ही हम वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे होते हैं तभी वहाँ पे पता नहीं कैसे पुलिस आ जाती है और पुलिस हमें पकड़ के ले जाती है प्रिजन।
I'll handle it. How? I don't know. Oh, you know what? Just keep him away from me and the children, you low-life whoremongering asswipe.
लेकिन प्रिजन में भी हम ज़्यादा देर तक टिकते नहीं है, जैसी वहाँ पे रात होती है वैसे ही हम प्रिजन
Did someone say yoga?
No, I think she said whoremongering asswipe.
से भाग के आ जाते हैं। और उसके बाद आपको याद होगा कि हम जाते हैं माजिन बू के सीक्रेट
Hello, Franklin, darling.
Namaste, Amanda.
बेस पे, जहां पे उसके काफ़ी सारे वेपन्स, काफ़ी सारे ड्रग्स पड़े होते हैं और उन सभी को वहां पे हम जला के राख कर देते हैं और वहां से रातों रात भाग जाते हैं।
Our practice.
लेकिन अभी हम सभी के सब वापस से लॉस सैंटोस के अंदर आ चुके हैं।
How you say, this is uh, a funny and sad advice.
आपको याद होगा कि काफ़ी टाइम से हम लॉस सैंटोस के बाहर, यानी कि जो अपना सीक्रेट बेस है, हम वहीं पे रह रहे थे, क्योंकि हमें डर था कि जो माजिन बू है वो हमारे या फिर हमारी फैमिली के साथ कुछ गड़बड़ ना कर दे, उन्हें कोई चोट ना पहुंचा दे, तो इसीलिए हम लॉस सैंटोस के बाहर ही रह रहे थे।
Forget that you are fat and little dead. Be easy now. In through the bloated nose and out through those wrinkled lips.
लेकिन अभी हम वापस से अपने लॉस सैंटोस, अपने घर वापस आ चुके हैं, क्योंकि अब हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है।
Very good. Now let it go.
Strength may kill.
देखो, हमने एक तो माजिन बू के भाई यानी कि किंग काय को भी ख़त्म कर दिया, उसके बाद हमने उसके जो काफ़ी सारे ड्रग्स थे, काफ़ी सारे वेपन्स थे, उनको भी जला के राख कर दिया है।
In and out with the breath, Michael.
तो अभी जो अपना दबदबा है वो माजिन बू के ऊपर ज़्यादा है, तो इसीलिए हम लॉस सैंटोस वापस आ चुके हैं।
That is okay.
लेकिन हम घर तो वापस आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे देखो अपना थोड़ा सा माइंड ना सेट करने के लिए, फ्रेश होने के लिए यहाँ पे हम थोड़ा सा योगा कर रहे हैं। वैसे मेरा कोई मन नहीं था, लेकिन इस अमेंडा ने मुझे जानबूझ के ज़बरदस्ती करके यहाँ पे बाहर लेके आ चुकी है और यहाँ पे हमें योगा करना पड़
Air through the nose and out the mouth.
Let it go.
रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे वैसे योगा है हमारी सेहत के लिए अच्छा है, तो थोड़ा बहुत योगा करते हैं।
If we put him on a six month kale only diet, he might just get healthy.
उसके बाद यहाँ से हम निकलेंगे एक ज़रूरी काम के लिए, जो कि अभी करना बाकी है, जो कि सही में
Or die. This is gonna have to do.
I will do something more.
बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, देखो यहाँ पे जो अपना योगा वगैरह है वो तो यहाँ पे हो चुका है ख़त्म। और सही में योगा वगैरह करने के बाद ना ये अपना जो माइंड है ना बिल्कुल यहाँ पे फ्रेश हो जाता है, अपनी जो बॉडी है बिल्कुल रिलैक्स फील होती है। लेकिन उससे पहले यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। आपको याद होगा कि अपने पास ना चार कार पड़ी थी, जो कि हम हाफ प्राइस पे खरीद के लेके आए थे, और जिनमें से तीन कार तो अभी यहाँ पे मैंने अपने घर पे मंगवा ली है। इसको अपने पहले हमने सीक्रेट बेस पे रखा था, लेकिन अभी उनमें से तीन तो यहाँ पे मैंने अपने पास रख लिया, लेकिन जो चौथी कार थी अपनी वो मैंने बाबर को दे दिया है। आपको याद होगा कि बाबर अब हमारी गैंग में आ चुका है, ठीक है। तो अब उसके पास कोई व्हीकल वगैरह तो है नहीं, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना जो अपनी टोयोटा है मैं उसको दे दूँ, तो इसलिए मैंने कहा चल भाई कोई बात नहीं, यहाँ पे अपनी गैंग में आ चुका है तो एक कार ये तो गिफ्ट समझ के ले ले, तो वो कार मैंने उसी को दे दी। लेकिन जो ज़रूरी काम का मैं बात कर रहा था वो ज़रूरी काम ये है कि आपको याद होगा कि हमने माजिन बू से एक डील करी थी, ठीक है, कि अगर हम उसके भाई को छोड़ देंगे तो वो उसके बदले हमें टू बिलियन डॉलर देगा, साथ ही साथ जो आधा रॉकफोर्ड हिल्स है वो देगा। अब रॉकफोर्ड हिल्स तो वो दे नहीं सकता, लेकिन उस समय आपको याद होगा कि पिछली बार उसका जो बंदा है जो हमसे मिलने आया था वो अपने साथ एक पैसों का बैग लेके आया था जिसमें वो टू बिलियन डॉलर्स थे, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ कि हमने वहाँ पे जो उसका बंदा था और जो किंग आया था उसको तो मार दिया था, लेकिन वो जो पैसों का बैग था, पैसों का ब्रीफकेस था, उसको मैंने अपनी जो कार की पीछे वाली डिक्की थी उसमें रख दिया था ताकि किसी को पता ना चले। लेकिन आपको याद होगा कि पुलिस हमें पकड़ के ले जाती है और वो जो कार थी वो भी अपने साथ ही वो ले जाती है। तो अभी यहाँ पे हम सबसे पहले जाने वाले हैं पुलिस स्टेशन, क्योंकि हमें पुलिस स्टेशन जाके पता करना पड़ेगा कि वो जो कार थी वो पुलिस वालों ने अपने पास ही रखी है या फिर उसके साथ कुछ कर दिया। वैसे जितना मुझे लग रहा है कि उसने अपने पास ही यहाँ पे पुलिस वालों ने रख ली होगी, लेकिन अगर उन्होंने उस कार की चेकिंग कर ली होगी तो इसका मतलब साफ है अपने जो टू बिलियन डॉलर्स है वो यहाँ पे गए। और अगर उन्होंने चेकिंग नहीं करी हुई कार की, उन्होंने ऐसी उसको साइड में खड़ा करके रख दिया होगा, तो यहाँ पे अपने अच्छी बात है अपने लिए कि हमें जो टू बिलियन डॉलर्स है वो यहाँ पे वापस मिल जाएंगे। बस जो कार के पीछे वाली डिक्की है ना, अगर उन्होंने चेक नहीं करी होगी सही में, फिर तो जो अपने टू बिलियन डॉलर्स है वो यहाँ पे सुरक्षित रहेंगे। टू बिलियन डॉलर्स भाई यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पैसा है वो, तो उसको तो हमें किसी भी हाल में वहाँ से जाके लेना पड़ेगा। तो अभी ना यहाँ से जाने वाले हैं सीधा पुलिस स्टेशन, और हम लॉस सैंटोस के नहीं, लॉस सैंटोस के जो बाहर पुलिस स्टेशन है सैंडी शोर्स का, वहाँ पे हम जाने वाले हैं, क्योंकि जिस एरिया में पुलिस वालों ने हमें पकड़ा था वो जो एरिया था वो सैंडी शोर्स की जो पुलिस है उसके अंडर आता है। तो हमें जाना पड़ेगा यहाँ से सैंडी शोर्स यानी कि ट्रेवर के गाँव में। वैसे ट्रेवर, बाबर, फ्रैंकलिन ये तीनों के तीनों यहाँ पे जांच पड़ताल कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो माजिन बू के जो बाकी के अड्डे हैं उनको भी यहाँ पे वो ढूंढ ढूंढ के उनको तबाह कर दे रहे हैं, उनको ब्लास्ट कर दे रहे हैं। जितने भी वेपन्स हैं, जितने भी बंदे हैं, उन सभी को यहाँ पे वो ख़त्म कर दे रहे हैं, क्योंकि हमें धीरे धीरे करके जो माजिन बू है उसको बिल्कुल कमज़ोर कर देना। उसके बाद जैसे ही हमारे को एक बढ़िया सा मौका मिलेगा हमें उसके ऊपर अटैक करके उसको ख़त्म कर देना। लेकिन उससे पहले अभी फटाफट चलते हैं यहाँ पे पुलिस स्टेशन, क्योंकि वो जो टू बिलियन डॉलर्स है उनको लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो अभी जो अपनी मर्सिडीज बेंज है मैं इसको भगाता हुआ लेके आ चुका हूँ सैंडी शोर्स के पुलिस स्टेशन के पास में। आ, वो रहा सामने वो पुलिस स्टेशन, एक मिनट, पुलिस स्टेशन तो वहाँ पे है, और वो जो कार खड़ी है शायद से वो तो वही कार है जिसमें अपने जो टू बिलियन डॉलर्स थे मैंने वो छुपा के रखे थे। हाँ वो भी कार येलो कलर की थी। एक मिनट, सबसे पहले अपनी गन तो अंदर रखूँ मैं। सामने एक पुलिस ऑफिसर खड़ा है या फिर खड़ी है, जो भी है, लेकिन ये कार तो मुझे वही लग नहीं रही। वही है भाई, पूरा कंफर्म ये कार वही है जिसमें जो अपने पैसे थे मैंने वो छुपा के रखे थे। एक काम करता हूँ, पहले जो पुलिस ऑफिसर है मैं यहाँ पे इससे बात करके ना जो अपनी कार है पहले मैं वो वापस लेता हूँ। तो ठीक है, देखो अभी ना यहाँ पे जो पुलिस वाली है मैंने इससे बात करके जो अपनी कार है मैंने वो तो वापस ले लिया, बस कुछ डॉक्यूमेंट्स पे हमने साइन करना था, थोड़े बहुत पैसे भी मुझे पे करने थे, वो तो मैंने पे कर दिए, लेकिन मुझे अपनी कार वापस मिल चुकी है। वैसे कार से हमें कोई मतलब नहीं है, ये कार ना तो अपनी है, ठीक है, ना ही तो हमें इसकी कोई भी ज़रूरत है, लेकिन ज़रूरत तो उसकी है जो कि इसके अंदर छुपा के रखा गया। तो सबसे पहले अपनी ये जो कार है मैं इसको लॉक कर दूं ताकि इसको कोई यहाँ से उठा के ना ले जाए, क्योंकि अभी यहाँ पे वो यार ये पुलिस वाली यहाँ पे अंदर भी नहीं गई। मुझे लग रहा है कि मुझे ना अपनी कार को यहाँ से लेके साइड में जाना पड़ेगा। ये वाली कार को ना पहले थोड़ा सा साइड में लेके चलते हैं, क्योंकि अभी अगर मैं इस कार के अंदर से इस पुलिस वाले के सामने अगर मैं पैसों का ब्रीफकेस निकालता हूँ तो उसको शक हो जाएगा, फिर तो यहाँ पे अपनी पिटाई हो सकती है, पैसे भी जाएंगे, साथ ही साथ अपने को भी जेल वगैरह हो सकती है। तो एक काम करता हूँ, पहले ना इसको थोड़ा सा साइड में, हाँ इधर इधर से मोड़ के ना यहाँ पे इसको साइड में खड़ा करके अपने जो पैसे हैं मैं यहाँ पे वो निकालता हूँ। भाई मुझे लग रहा था कि अगर पुलिस वालों ने इसकी चेकिंग कर ली होती ना भाई, कसम से अपने जो दो बिलियन डॉलर्स है वो यहाँ पे चल गए होते। एक बार मैं आसपास देख लूँ, कोई हम पे नज़र तो नहीं रखना ना, कोई भी नहीं है। तो पैसे तो मैंने यहाँ पे इस कार की डिक्की में से निकाल लिया है। ये रहा भाई अपने पैसों का ब्रीफ केस। भाई साहब यहाँ पे आखिरकार अपने को यहाँ पे जो टू बिलियन डॉलर्स है, वैसे ये अपने नहीं है, आपको याद होगा कि ये तो माजिन बू के हैं। हमने पैसों के बदले उसके भाई को उसको देने का वादा करा था, लेकिन उसका भाई तो मर गया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं भाई, उसके भाई को अगर वो मरता नहीं ना तो एक ना एक दिन हम भी उसको मार देते। बट ज़रूरी ये है कि हमें जो अपने टू बिलियन डॉलर्स है यहाँ पे वो मिल चुके हैं। तो अभी ना फटाफट जो अपनी कार है मैं यहाँ से वो लेके निकलता हूँ। यार वो जो पुलिस वाली है वो वहीं पे खड़ी काफ़ी देर से, भाई काम कुम नहीं है क्या कोई यहाँ पे, यानी कि पुलिस स्टेशन के मैं अंदर चली जाऊँ, नहीं जा रही तो एक काम करता हूँ, अगर मैं उसके सामने से गया तो भाई उसको पक्का शक हो जाएगा, ठीक है। तो एक काम, भाई साहब यहाँ पे पुलिस वाले खड़े हैं यार, एक मिनट, चलो वैसे इन्होंने मुझे देखा तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से आराम से मैं निकलता हूँ और अपनी जो कार है फटाफट यहाँ से उससे लेके निकलते हैं, क्योंकि अभी ना रास्ते में मुझे जो बाबर है उसका कॉल आया था। अब यहाँ पे मैंने उसका रास्ते में कॉल तो उठाया नहीं, उसने तीन चार बार कॉल करी, लेकिन कोई बात नहीं, अभी जो अपने पैसे हैं पहले इसको यहाँ से लेके निकलते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैं बाबर को कॉल कर लूँगा, ठीक है, वहाँ पे उसका ध्यान, तो चलो वो तो फ़ोन पे बात कर रही है, तो फटाफट यहाँ पे जो अपनी कार है मैं जल्दी से यहाँ से लेके निकलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसका लॉक खोलना पड़ेगा पहले। अभी यहाँ पे जो अपनी कार है मैंने उसमें जो पैसों का ब्रीफकेस था वो तो यहाँ पे डाल दिया है, और अभी जल्दी से यहाँ से लेके निकलते हैं इसको। और मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे जो टू बिलियन डॉलर्स है ना इसका करा क्या जाए, क्योंकि भाई ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है। लेकिन एक मिनट, यहाँ पे ना मेरे दिमाग में एक आइडिया, एक काम करेंगे, वैसे अभी अपने पास काफ़ी सारे वेपन्स तो पड़े हैं, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि कुछ जो हाई वेपन्स होते हैं ना भाई, तगड़े वाले वेपन्स, उनको बाय करने की, ताकि यहाँ पे जो अपनी सिक्योरिटी है वो और भी ज़्यादा टाइट हो जाए। लेकिन एक मिनट, यहाँ पे सबसे पहले काम करता हूँ, अपनी कार को साइड में रोको। यहाँ पे ना एक बार मैं बाबर को कॉल ही कर लेता हूँ कि आखिरकार उसने हमें कॉल क्यों किया था। यहाँ पे बाबर से तो मेरी बात हो चुकी है, एक minute, sorry uncle, sorry sorry sorry.
अबे एक मिनट, मैंने सॉरी तो बोला, यहाँ पे मारने के लिए बाहर निकल गया कार से। इधर आ तेरी चश्मे से, एक मिनट चश्मा नीचे तेरी, यहाँ पे दो तीन लाते घुसन यहाँ पे और खाएगा, यहाँ पे एक लात और बस, चलो हो गया ना बेहोश। सॉरी भी बोल रहा हूँ फिर भी यहाँ पे आके मारने के लिए कार से उतर गया। अब यहाँ पे थोड़ी देर तक बेहोश रहेगा, उसके बाद जब होश आएगा तो अपनी कार को लेके यहाँ से निकल जाएगा। लेकिन देखो अभी ना यहाँ पे बाबर और मेरे बीच में बात हुई है और वो बात ये है कि बाबर ने हमें बताया कि माजिन बू का एक बहुत ही बड़ा बिजनेस है। अब वो बिजनेस ये है कि वो कार्स बेचता है, खाली कार्स नहीं बेचता, वो कार्स के बहाने कार्स के अंदर उसकी डिक्की और जो उसके आगे का बोनट होता है उसमें ड्रग्स और गन्स की सप्लाई करता है और जिससे उससे काफ़ी सारा जो पैसा है वो मिलता है। तो यहाँ पे बाबर कह रहा है कि अगर हम उसका ये बिजनेस ख़त्म कर देते हैं, तबाह कर देते हैं, तो यहाँ पे वो और भी ज़्यादा कमज़ोर पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे देखो उसका पैसे का आने के जो साधन है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना ही तो उसके पास पैसे आ पाएंगे और उसके पास जो गन्स वगैरह पड़े हैं यहाँ पे वो भी ख़त्म हो जाएंगे। समझ नहीं है क्या यहाँ पे अक-, अबे भाई पीछे से कौन मारा किसने? एक मिनट, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यहाँ से अपनी कार को मुझे पहले निकालना ही पड़ेगा भाई। एक तो ट्रैफिक इतना ज़्यादा है, ऊपर से इनमें दिमाग नहीं है। अब देखो यहाँ पे, आ, क्या कहते हैं, मुझे ना अभी फटाफट जाना पड़ेगा बाबर के पास में, वो अपने घर पे आ चुका है। मैंने उससे कहा कि रास्ते में मिलने को, लेकिन उसकी कार यहाँ पे अपने घर जाते ही ख़राब होगी। पता नहीं भाई उसने कितनी देर तक अपनी कार चलाई। हमने पूरी नई की नई कार उसे दी है जो अपनी टोयोटा थी, लेकिन पता नहीं कितनी चला चला के उसने ख़राब कर दी है। बट कोई नहीं, यहाँ पे अभी फटाफट यहाँ पे अपने घर चलते हैं। और सही में मुझे लग रहा है कि अगर ये जो उसका बिजनेस है अगर हम उसको भी तबाह कर देते हैं तो, तो वो और भी ज़्यादा कमज़ोर पड़ सकता है। नहीं तो उसके पास पैसा आ पाएगा और उसके बाद जितने भी गन्स जितने भी ड्रग्स पड़े होंगे जिनको बेच के वो पैसा कमाता है वो भी ख़त्म हो सकता है। तो अभी फटाफट यहाँ से निकलते हैं सबसे पहले अपने घर, वहाँ से बाबर को उठाएंगे क्योंकि बाबर को पता है वो जो जगह है उसका जो शोरूम वगैरह है जहाँ पे वो अपना ये वाला इलीगल काम करता है वो कहाँ पे है। अब भाई जब से बाबर यहाँ पे अपनी गैंग में आया है तब से यहाँ पे अपना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि देखो एक तो बाबर को माजिन बू के बारे में सब कुछ पता है और ऊपर से यहाँ पे उसके जो, आ, उसका जो ब्रदर था, उसका जो फादर था, उसको माजिन बू ने मारा, तो उसके बदले की आग में बाबर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ चुका है। तो यहाँ पे वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। वो कह रहा है कि भाई माजिन बू को भी मैं मार सकता हूँ, लेकिन हमने अभी उसको समझा के रखे नहीं भाई थोड़ा सा रुक जाओ, जब थोड़ा सा हमें एक कोई बढ़िया सा मौका मिले तो उसके बाद हम जाके माजिन बू को ख़त्म कर देंगे, लेकिन अभी हम धीरे-धीरे करके उसको थोड़ा सा कमज़ोर करते हैं। तो ठीक है, अभी फटाफट यहाँ से सीधा निकलते हैं अपनी कार को लेके लॉस सैंटोस अपने घर के लिए। तो अभी यहाँ पे अपनी जो कार है मैं इसको लेके पहुँच चुका हूँ अपने घर के पास में। ये कार मुझे जानी पहचानी क्यों लग रही है भाई? एक, अच्छा भाई ये तो अपनी कार है, ये तो वही कार है जो कि मैंने बाबर को दी थी अपनी। ये टोयोटा है जो कि बाबर को हमने दी थी, लेकिन जब से मैंने इसको मॉडिफाई करवाया ना भाई तब से इसकी लुक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक आ रही है। आ, वो खड़ा बाबर किसी पे, आ, किसी से फ़ोन से बात कर रहा है, लेकिन एक काम करता अपनी कार को मैं पहले यहीं पे खड़ा करता हूँ। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे सामने मैंने अपनी पोर्श खड़ी करी थी, भाई साहब ये गायब कहाँ होगी? एक मिनट, जब मैं घर से बाहर निकला था तो उसको तो मैंने यहीं पे खड़ा करा था, लेकिन मुझे पता है कि यहाँ से अपनी कार कहाँ जा चुकी है। पक्का जिम्मी या फिर ट्रेसी, इन दोनों में से एक, नहीं तो क्या पता ये दोनों के दोनों ही अपनी जो कार है यहाँ से लेके घूमने के लिए निकल गए होंगे। क्योंकि जब भी मैं घर से बाहर निकलता हूँ ना भाई, अपनी कार ही यहाँ से पक्का उठा लेते हैं। लेकिन चलो कोई नहीं, अभी यहाँ पे बाबर से बात करते हैं, देखते हैं कि आखिरकार इसने प्लान क्या बना रखा है। तो अभी यहाँ पे बाबर से अपनी बात हो चुकी है और बाबर का प्लान ये है कि देखो सबसे पहले हम दोनों जाएंगे उसी जगह पे जहाँ पे माजिन बू का वो शोरूम है, ठीक है। और उस जगह पे फ्रैंकलिन और ट्रेवर को पहले से ही बाबर ने भेज रखा है ताकि वो उस जगह के बारे में थोड़ी सी जांच पड़ताल कर ले, थोड़ी सी वहाँ पे जो बंदे हैं उनके बारे में पता चल जाए कि कौन कौन बंदा कहाँ कहाँ पे खड़ा है। तो हमें अगर उस जगह के बारे में थोड़ा सा पता चल जाता है कि कहाँ कहाँ पे सिक्योरिटी है तो हमें वहाँ पे जाने में और वहाँ पे जो बंदे हैं उनको मारने में थोड़ी सी आसानी हो सकती है। लेकिन देखो वैसे बाबर तो उसी गैंग का बंदा है, उसको तो पता है उस जगह के बारे में, लेकिन बाबर का ये कहना है कि देखो जब से बाबर ने माजिन बू गैंग छोड़ी है तब से यहाँ पे माजिन बू पक्का उस जगह पे जो सिक्योरिटी है वो और ज़्यादा बढ़ा देगा और जहाँ जहाँ पे सिक्योरिटी थी थोड़ी सी चेंजेस कर देगा ताकि किसी को भी यहाँ पे पता ना चल पाए। लेकिन यहाँ पे कोई बात नहीं, हमने ट्रेवर और जो फ्रैंकलिन है उसको तो पहले से उस जगह पे भेज रखा है, तो वहाँ पे जाके वो उस जगह की जाँच पड़ताल कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे जैसे हमें पता चल जाएगा कि कौन कौन बंदा कहाँ कहाँ पे है तो वो जो जगह है पूरी की पूरी हम तबाह कर देंगे। बाबर कह रहा है कि भाई वहाँ पे एक चीज़ भी, एक चीज़ भी यहाँ पे छूटनी नहीं चाहिए, ठीक है। कार से लेकर वहाँ पे जो छोटी छोटी जो जितने भी पार्ट्स है या फिर वहाँ पे जितने भी बंदे होंगे उन सभी को हमने मार देना है, ठीक है। तो अभी फटाफट यहाँ से निकलते सीधा हम उसी जगह के लिए। और वो जो जगह पता आपको कहाँ है, वो जगह है सैंडी शोर्स में। हाँ, जो ट्रेवर का घर है उसी के पीछे थोड़ी सी दूर वो जगह, वो जो शोरूम है माचिनबू का वहीं पे है। अब देखो वो जो शोरूम है तो मैंने काफ़ी टाइम पहले देखा था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो जो शोरूम है वो माजिन बू का है और वहाँ पे वो इलीगल काम करता है। लेकिन अभी हमें पता चल चुका है, तो अभी फटाफट निकलते सीधा उसी जगह पे और उस जगह पे जाके से मैं आज बहुत ही बड़ा धमाका उस जगह पे होने वाला है। गाइस अभी यहाँ पे मैं और बाबर पहुंच चुके हैं बस उसी जगह के पास में। अब देखो जो आपको बड़े-बड़े से सामने पेड़ दिख रहे हैं ना, उसी के पीछे माजिन बू का वो बड़ा सा शोरूम है। लेकिन ट्रेवर और फ्रैंकलिन ने कहा था कि वो उसी जगह के आसपास होंगे, लेकिन एक ठीक है ठीक है देखो ये रहे यहाँ पे दोनों के दोनों यहाँ पे आराम से गप्पे मार रहे हैं। लेकिन एक मिनट, यहाँ पे हमने तो उनको कहा था कि उस जगह के पूरी की पूरी जांच पड़ताल कर लेना, शायद से इन्होंने उस पूरी की पूरी जगह की जांच पड़ताल कर ली तभी यहाँ पे आके वो बातचीत कर रहे हैं, शायद से क्या पता वो भी कोई प्लान बना रहे होंगे। लेकिन चलो अभी यहाँ पे फटाफट हम चारों आपस में बात करते हैं, प्लान बनाते हैं कि आखिरकार हमें वो जो जगह है वहाँ पे अटैक कैसे करना है। बस एक बार हम ट्रेवर और फ्रैंकलिन से पूछ लेते हैं कि आखिरकार जो सिक्योरिटी है वो कहाँ कहाँ पे है। और यहाँ पे ये दोनों, एक मिनट, यहाँ पे भाई साहब इन्होंने जगह के उस जगह की जांच पड़ताल कर भी लिए या फिर आराम से यहाँ पे गप्पे मार रहे हैं। एक मिनट, ये तो इनसे पूछना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे जो ट्रेवर है और जो बाबर है उन्होंने यहाँ पे पीछे अपनी पोजीशन ले ली, क्योंकि वो दोनों पीछे रहेंगे और मैं और फ्रैंकलिन जाने वाले हैं आगे। अब देखो यहाँ पे पहले तो मैंने सोचा था कि हम बाबर के साथ जाएंगे आगे, लेकिन देखो बाबर को वो जो बंदे हैं वो जानते हैं, क्योंकि बाबर उनके साथ काम कर चुका है, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना अपने साथ फ्रैंकलिन को ले चला जाए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे फ्रैंकलिन और ट्रेवर ने हमें ये बताया कि देखो पहले स्टार्टिंग में आगे जाती दो सिक्योरिटी गार्ड है, ठीक है, और उसके बाद अंदर तो वो जा नहीं पाए क्योंकि भाई बहुत ही ज़्यादा तगड़ी सिक्योरिटी है, लेकिन उन्हें उनका कहना ये है कि अंदर काफ़ी ज़्यादा बंदे हैं जो कि थोड़ा सा खतरा साबित हो सकता है। तो अभी यहाँ पे अपनी गन भी मैंने निकाल लिया है। सबसे पहले आराम से चल के ना मैं आगे यहाँ पे देखता हूँ। आगे देखो वो खड़े दो बंदे, लेकिन अभी इन पे गोली नहीं चलाएंगे, पहले काम करते हैं, पहले ना आगे चल के मैं थोड़ा सा और यहाँ पे ये जो जगह है ना पहले इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। देखो सामने बड़ी सी जो चट्टान है, बड़ा सा जो पत्थर है, पहले इसके पीछे कवर लेके एक बार शोरूम के अंदर से अगर यहाँ पे कुछ दिखेगा ना, शोरूम के अंदर का अगर कुछ दिखता है यहाँ पे, तो यहाँ से देख लेते हैं, क्या पता यहाँ से शोरूम के अंदर की जो सिक्योरिटी है हमें वो भी नज़र आ जाए। लेकिन एक मिनट, यहाँ पे सामने मुझे एक कार नज़र आ रही है और दो तीन मुझे बंदे भी दिख रहे हैं। एक बात तो मुझे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे हम यहाँ पे अंदर कैसे घुसे। अब देखो अंदर घुसना तो मुझे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, तो एक काम करते हैं अंदर तो घुस नहीं सकते, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे जो बंदे हैं उनको तो हम ऊपर पहुँचा सकते हैं ना भाई। यहाँ पे कुछ भी करके जो जगह ना पूरी की पूरी हमें तबाह करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे ये जो बॉडीगार्ड खड़े हैं, पहले तू निकल यहाँ पे, एक गया और यहाँ पे अब बारी दूसरे की। चलो भाई यहाँ पे गए दोनों के दोनों, ठीक है। यहाँ पे दोनों के दोनों को तो मैंने मार दिया और अब यहाँ पे बारी है जो अंदर बंदे हैं, अंदर जितनी भी सिक्योरिटी है उनको मारने के। सामने मुझे एक बंदा और दिख रहा है, भाई साहब उसको पता भी नहीं चला कि उसके आगे के जो दो बंदे थे मैंने उनको मार भी दिया। अबे पता लग गया भाई साहब, एकदम से पता कैसे लग गया। एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे मुझे अबे फ्रैंकलिन नीचे हो जा भाई, यहाँ पे इसका गोली बचेगी। लेकिन भाई साहब मुझे लग रहा था कि उनको पता नहीं चला। एक मिनट भाई, यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा गोली की आवाज़ नहीं आ रही भाई साहब। अबे अंदर कितने बंदे हैं, पहले तो तू निकल यहाँ पे, तू निकल। और भाई भाई एक मिनट, इसका कवर लो, दीवार का कवर लो। मुझे लग रहा है कि अंदर कुछ ज़्यादा बंदे हैं भाई साहब। एक मिनट, मुझे पहले यहाँ पे आगे चलना पड़ेगा। गोली की आवाज़ सुन रहे कितनी तेज आ रही है, जैसे लग रहा है भाई अंदर पटाखे फट रहे हैं। एक मिनट, अबे भाई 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 ये बज कहाँ से रही है गोली, मुझे यही समझ नहीं आ रहा है। एक काम करता है इसके अंदर ही चल के तुम्हारी यहाँ पे मैं बताता हूँ, निकल तेरी यहाँ पे। अबे भाई साहब ये तो कुछ ज़्यादा बंदे भाई। एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे कुछ ज़्यादा बंदे हैं। मैंने फ्रैंकलिन को वैसे बोल दिया कि अंदर जाती भाई यहाँ पे तबाही करने स्टार्ट कर देना, ठीक है, सब कुछ ब्लास्ट कर देना है। अबे तुम कहाँ खड़े हो यहाँ पे, यहाँ पे एक भी चीज़ यहाँ पे बचनी नहीं चाहिए। तो एक ये कहाँ भाई, इसको तो भाई यहाँ पे बिल्कुल ही ये तो बुझ जो रखा था, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पे मैंने फ्रैंकलिन को तो भाई बम वगैरह भी पकड़ा रखे हैं, तो यहाँ पे वो ब्लास्ट वगैरह कर रहा है कार, तो भाई ये बहुत ही ज़्यादा सही है। लेकिन अभी यहाँ पे जो आगे कुछ बंदे और बचे हैं, तेरी निकल यहाँ से, बड़ी देर से मार रहे हैं, ठीक है। जो आगे यहाँ पे कुछ बंदे बचे हैं, पहले एक काम करता हूँ, इनको ना अपने स्नाइपर से मारता हूँ, तेरी निकल।
ठीक है, मरा क्या? ओ भाई साहब गया। ठीक है, वहाँ पे एक बंदा तो मैंने मार दिया। यहाँ पे अब एक काम करते हैं, अभी ना यहाँ से आगे चल के मुझे कुछ गोले की आवाज़ आगे से भी आ रही है भाई साहब। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे पहले तू निकल यहाँ पे टकले, ठीक है ये भी गया। और आगे दो तीन बंदे और है भाई साहब। फ्रैंकलिन तो यहाँ पे धमाके करने में लगा हुआ है। मैंने उसको काफ़ी सारे जो बॉम्ब्स है वो दिए थे और यहाँ पे उनका सही यूज़ कर रहा है भाई। देखो यहाँ पे हमें जितनी भी ये पूरी की पूरी जगह ना इसको ब्लास्ट करना है। वो भाई साहब यहाँ पे कसम से फ्रैंकलिन कुछ ज़्यादा तगड़े वाले ब्लास्ट कर रहा है। लेकिन यहाँ पे आगे एक मिनट, आगे कुछ और बंदे खड़े हैं। एक काम करते हैं, इनको भी चल के मैं पहले मारता हूँ, ठीक है। देखो सामने वो रहा एक बंदा, पहले तू निकल यहाँ पे। एक सिक्योरिटी गार्ड ये भी गया, ठीक है। और कोई बचा यहाँ पे? एक मिनट, यहाँ पे ये टकला भैया तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे, हैं? तुम क्या कर रहे हो भाई? लड़की का पीछे यहाँ पे उसका सहारा ले रहा है, लेकिन कोई नहीं। यहाँ पे ए, आगे दो तीन और खड़े, तुम भी निकलो। और यहाँ पे फ्रैंकलिन भाई से मैं बॉम्ब्स का बहुत ही ज़्यादा तगड़े वाला यूज़ कर रहा है, धमाधम भाई बम फोड़ी जा रहा है। लेकिन एक मिनट, तू भाई डर, डर क्यों रहे हो तुम? सीधा ऊपर जाओ ना भाई, डर क्यों रहे हो यहाँ पे? ठीक है, सबको तो हमने यहाँ पे लग रहा है कि मैंने मार दिया, ठीक है। और अब एक काम करते हैं, अब यहाँ पे जो अपने स्टिकी बॉम्ब्स है मैं यहाँ पे काफ़ी सारे लगाने वाला हूँ, ठीक है। काफ़ी सारे जो स्टिकी बॉम्ब्स है मैं पूरी की पूरी जगह पे यहाँ पे लगा के इसको हम ब्लास्ट कर देंगे। यहाँ पे जितनी भी कार्स वगैरह हैं भाई, कार्स यहाँ पे लेके नहीं जाऊँगा भाई यहाँ पे, ठीक है, कार्स लेके नहीं जाएंगे। जब यहाँ पे माजिन वो आके अपनी कार्स को देखेगा ना कि सारी की सारी उसकी कार यहाँ पे ब्लास्ट हो चुकी है, तो यहाँ पे तब मज़ा आएगा। वैसे इसको हम चुरा के भी लेके जा सकते हैं, लेकिन वो जो मज़ा आएगा ना जब कार ब्लास्ट होएगी उसका भाई यहाँ पे अलग ही मज़ा होगा। तो यहाँ पे जितने भी यहाँ पे मेरे पास बॉम्ब्स पड़े हैं इन सबको मैं पूरी की पूरी जगह पे यहाँ पे पहले काम करता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद इस पूरी की पूरी जगह को हम ब्लास्ट कर देंगे। जितनी भी कार्स हैं ना भाई, जितनी नई नई कार है इन सब पे मैं यहाँ पे अपने जो स्टिकी बॉम्ब्स है, दीवारों पे भी यहाँ पे जो स्टिकी बॉम्ब्स है यहाँ पे लगा देने वाला हूँ। तो बस यहाँ पे मुझे एक बटन प्रेस करना है, उसके बाद यहाँ पे जो बॉम्ब्स है वो ब्लास्ट होने स्टार्ट हो जाएंगे। भाई साहब इतनी जल्दी जो देखो आग इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है और यहाँ पे जो पूरी की पूरी जगह है उसके यहाँ पे चिथड़े चिथड़े होने स्टार्ट हो चुकी है। और कुछ ही देर में जो पूरी की पूरी जगह है वो जल के राख हो जाएगी। जितनी भी कार्स है उसके अंदर जितना भी सामान है वो सारा का सारा राख हो जाएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पे पुलिस आके हमें पकड़े, ठीक है, तो फटाफट हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा क्योंकि मुझे पता है कि जो पुलिस है वो यहाँ पे बहुत ही जल्दी आने वाली होगी। तो इसलिए काम करते हैं, यहाँ पे देखो जो ड्राइवर और जो बाबर है वो तो अपनी कार को लेके पहले से यहाँ पे निकल चुके हैं, ठीक है। तो अभी मैं और बचे फ्रैंकलिन, तो हमें भी जो फटाफट अपनी कार है इसको यहाँ से लेके निकलना पड़ेगा क्योंकि अगर यहाँ पे पुलिस आ गई तो यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। फ्रैंकलिन कहाँ रह गया भाई साहब, एक मिनट। तो अभी यहाँ पे फ्रैंकलिन है वो भी कार में आके बैठ चुका है, तो फटाफट अभी हमें ये जो जगह है उसको यहाँ पे छोड़ के जाना पड़ेगा। लेकिन सही में भाई जो ही धमाका हुआ ना भाई खतरनाक था, और फ्रैंकलिन पता है वहीं पे खड़ा होकर भाई वो धमाका देख रहा था। लेकिन हमें भाई यहाँ से निकलना होगा क्योंकि जो पुलिस स्टेशन है वो भी यहाँ पे बिल्कुल इसके पास में ही है। तो अभी ना फटाफट पहले हम निकलते हैं सीधा इस वाली जगह से, जो सैंडी शॉर्ट्स है हमें इसको छोड़ के जाना पड़ेगा। सीधा यहाँ से लॉस सैंटोस निकलते हैं क्योंकि हमें भाई कुछ भी सबूत नहीं छोड़ना है। यहाँ पे भनक होनी नहीं चाहिए कि ये जो ब्लास्ट है वो हमने कराया है। और भाई उसके बाद जब यहाँ पे माजिन वो आके जो अपनी जगह है वो देखेगा भाई सही में यहाँ पे उसको रोना आ जाएगा भाई यहाँ पे, क्योंकि धीरे धीरे करके यहाँ पे जो उसकी एक एक जगह है उसको हम ऐसे कर करके तबाह कर देंगे भाई। जब तक यहाँ पे उसको मार नहीं देते ना भाई तब तक यहाँ पे हमें चैन नहीं आएगा। और ऐसे कर करके उसको हम तड़पा तड़पा के मारेंगे। जितनी भी उसकी जगह है, जितनी भी प्रॉपर्टीज है, जितने भी उसके घर वगैरह है, हम एक एक करके सब कुछ तबाह कर देंगे। और उसके बाद जब वो अकेला पड़ जाएगा तो उसको मार देंगे। लेकिन अभी फटाफट ये जो जगह है हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा। वैसे हम थोड़ी सी दूर तो आ चुके हैं, लेकिन फटाफट पहले यहाँ से निकलते हैं सीधा हम अपने घर के लिए। तो अभी मैं और फ्रैंकलिन उस जगह को छोड़ के यहाँ पे आ चुके हैं लॉस सेंटोस अपने घर के पास में। भाई से में वो जो धमाका है भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हुआ है। लेकिन अभी जब हम रास्ते में आ रहे थे ना, पता नहीं कौन बंदा यहाँ पे कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल करी जा रहा था। यहाँ पे इतने सारे उसके टेक्स्ट मैसेजेस भी आ रखे हैं, लेकिन वो है कौन? रुको सबसे पहले यहाँ पे इस अभी देखो जो बंदा हमें इतनी देर से कॉल और इतनी देर से जो टेक्स्ट मैसेजेस करे जा रहा था वो पता कौन है? वो अपना लिबर्टी सिटी वाला फ्रेंड है। आपको याद होगा कि जब हम कार लेने गए थे तो हम हर बार उसी बंदे से कार लेते हैं जो महंगी महंगी सुपर कार्स लेते हैं, हम उसी लिबर्टी सिटी वाले बंदे से लेते हैं जो कि अपना दोस्त है। तो अभी ना देखो यहाँ पे सीन क्या हुआ कि वो ना एक कार को डिलीवर करने आया था यहाँ पे लॉस सैंटोस में। किसी बंदे ने उससे कार खरीदी थी जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगी थी, लेकिन वो उस कार की डिलीवरी करने खुद ही आया। लेकिन जब उस बंदे के घर के पास पहुंचा जिसको वो कार डिलीवर करनी थी, उस बंदे ने उसके मुँह पे इनकार कर दिया कार लेने से। अब पता नहीं ऐसा क्यों करा उसने, लेकिन उसने कार खरीदने से मना कर दिया। तो यहाँ पे वो जो दोस्त है हमारा वो कह रहा है कि देखो अगर यहाँ पे तुम मेरी कार को आके देख लेते हो, अगर तुम्हें पसंद आती है तुम खरीद लो, नहीं तो मुझे ये जो कार है वो वापस लिबर्टी सिटी लेके जानी पड़ेगी। और वो जो कार है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कार है, वो ऐसा कह रहा है, ठीक है। वो कह रहा है एक बार आके देख लो, अगर तुम्हें सही लगी तो यहाँ पे तुम उसको बाय कर लेना। तो चल लेते हैं, वैसे भी अपने पास टू बिलियन डॉलर्स पड़े हैं भाई। देखते हैं कि आखिरकार वो कौन सी कार है। उसने नाम नहीं बताया, उसने कहा कि आके देख लो, अगर तुम्हें पसंद आएगी तो उसको ले लेना। वैसे भी देखो यहाँ पे अपने पास कोई खास कार तो है नहीं, मर्सिडीज बेंज है अपने पास, एक मैकलारन है, लेकिन ये कोई खतरनाक सी भी कार होनी चाहिए ना अपने पास। तो अभी फटाफट, और वो जो बंदा है ना जो अपना दोस्त है वो लॉस सैंटोस एयरपोर्ट पे आ रखा है, तो हमें लॉस सैंटोस एयरपोर्ट जाना पड़ेगा और फटाफट जाना पड़ेगा क्योंकि अभी ना उसकी कुछ ही देर में फ्लाइट है। तो वो कह रहा है कि फ्लाइट से पहले पहले यहाँ पे अगर हम उससे मिल लेते हैं, वो कार अगर हमें पसंद आती है तो हमें वो बेच देगा, नहीं तो वो उस कार को लेके यहाँ से चल जाएगा दोबारा से लिबर्टी सिटी। तो अभी फटाफट यहाँ से निकलते हैं हम सीधा लॉस सैंटोस एयरपोर्ट के लिए। तो गाइस अभी यहाँ पे अपनी जो कार है उसको मैं फुल स्पीड में भगाता हुआ लेके आ चुका हूँ लॉस सैंटोस एयरपोर्ट। और एक मिनट यहाँ पे और शायद से वो खड़ा अपना वो दोस्त, हाँ यही है शायद से ना, हाँ इसके साथ एक कार भी है। हाँ शायद से ये वही कार है जो कि ये हमें बेचने के लिए लेके आए। एक काम करते हैं, ये वैसे फ़ोन से बात कर रहा किसी पे, लेकिन अभी अपनी कार को मैं साइड में खड़ा करता हूँ और पहले काम करते हैं इससे हम बात कर लेते हैं। वैसे फ़ोन पे किसी से बात करा कोई नहीं, इसको बात करने दो तब तक। इसकी ये वाली जो कार है ना, ये कौन सी कार है भाई, वाइट कलर की। वैसे कलर तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। आगे से भी एक बार देख लेते कि ओ भाई, भाई साहब ये तो ROLLS ROYCE DAWN है।
भाई ROLLS ROYCE DAWN है ये, जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगी है, लगभग ये 70 टू 75 MILLION DOLLARS की ये कार आती है। ये कार ये हमें बेचने के लिए लाया क्या भाई साहब? से में ये बहुत ही ज़्यादा महंगी कार है। वैसे अभी ये, ये फ़ोन पे किसी से बात कर रहा है, कोई बात नहीं, अभी इसको बात करने दो, ठीक है। और जैसे इसकी बात खत्म होती है हम इससे बात करेंगे। तो गाइस यहाँ पे ये जो ROLLS ROYCE DAWN है वो हमने यहाँ पे बाय कर लिया। और देखो वैसे ये 75 MILLION की है, लेकिन इसने हमें सिर्फ 72 MILLION DOLLORS में दे दिया। वैसे 72 MILLION DOLLORS भी इसने बहुत ही ज़्यादा मिन्नतों के बाद करे, लेकिन इसका गेट देखा आपने कैसे खुला, इसका गेट उल्टा खुला और इसकी जो साउंड है इस कार का कितना ज़्यादा खतरनाक आ रहा है। इसने कहा है कि एक बार कार को तुम चला के देख लो। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले ये जो कार है ना मैं इसको थोड़ा सा चला के देख लेता हूँ। भाई साहब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है ये, इसका साउंड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आ रहा है। और सही में ये जो कार है ना भाई बहुत ही ज़्यादा तगड़ी है, और ऐसी जो कार है बहुत ही ज़्यादा कम है, लेकिन ये कार अभी यहाँ पे अपने हाथ लग चुकी है। अपने पास 2 बिलियन डॉलर्स है, तो मैंने सोचा क्यों ना ये जो कार है हम इसको बाय कर लेते हैं। भाई सही में ये जो कार है कसम से बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रही है। इसकी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इसको इतना ज़्यादा स्पीड में नहीं चलाना भाई। लेकिन यहाँ पे सही में भाई मेरा मन तो कर रहा है यहाँ पे जितनी स्पीड है ना इसकी मैक्सिमम यहाँ मैं उसको चला दूँ, लेकिन कंट्रोल भी कर रहे थोड़ा सा। यहाँ पे अगर ठुक ठाक गई, वैसे यहाँ पे ठुकने की कोई दिक्कत ही नहीं है ना, यहाँ पे इतना खुला तो एरिया है, तो इसको पूरी स्पीड में काम करता हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि इसको ना मैं पूरी की पूरी फुल स्पीड में भगाऊँ, लेकिन सही में भाई इसकी जो लुक है ना कार की कितनी ज़्यादा तगड़ी है भाई, कितनी ज़्यादा तगड़ी है, आगे से भी और पीछे से भी, ऊपर से इसकी रूफ भी नहीं है, तो यहाँ पे इसकी लुक और भी ज़्यादा बढ़िया आ रही है। और है भी तो इतनी महंगी ना ये कार। आप सब बताना कि आपको ये वाली कार कैसी लगी। तो ठीक है गाइस, आज के इस वाले एपिसोड को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर आपको ये वाला एपिसोड बढ़िया लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को subscribe कर दो, और जिसने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं करा फटाफट जाके फॉलो कर लो। और फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में, तो नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल भी मत भूलना।